रायबरेली में बी एस एस पब्लिक school का मामला अब राजनीतिक रूप से भी गर्मा चुका है। लगातार जहां अभिभावक व छात्र रायबरेली जिला प्रशासन महकमे से जुड़े अधिकारियों के दफ्तर पर पहुंचकर उनसे शिकायत कर रहे हैं, उसी क्रम में आज रायबरेली की सदर प्रत्याशी अनीता श्रीवास्तव ने पहुंचकर उनका पक्ष रखा। आपको बता दें कि अनीता श्रीवास्तव ने रायबरेली की ए एस पी व एस पी कार्यालय पहुंचकर छात्र छात्राओं का पक्ष रखा। वह अपनी ही सरकार में सरकार की छवि को बट्टा लगा रहे ऐसे विद्यालय प्रबंधन के खिलाफ मोर्चा खोलने की बात कही है। आइए आपको सुनवाते हैं क्या कहा अनीता श्रीवास्तव भाजपा नेत्री ने। किस विषय को लेकर आज आना हुआ है, क्या दिक्कतें आ रही हैं?
अनीता श्रीवास्तव एडवोकेट, बी जे पी प्रत्याशी पूर्व रायबरेली। आज ये बी एस एस के सारे बच्चे, इनको गलत तरीके से बी एस एस के जो प्रबंधक हैं वो गलत तरीके से इनको फेल कर कर दिया है, जबकि सरकार ने प्रमोट करने की बात कही कोरोना काल में, जबकि पूरे देश में कोरोना काल आया और ये ख़राब परिस्थितियों के कारण प्रमोट करने की बात कही गई। जब सारे बच्चों को प्रमोट करने की बात कही गई तो ये बेटियों को फेल क्यों किया गया, इनके कैरियर के साथ खिलवाड़ क्यों किया गया? ये बड़ा सवाल है कि ये बच्चों के साथ साल भर का ये आ, पूरा एक साल बर्बाद किया गया है, और जबकि हमारी सरकार ने सीधे सीधे प्रमोट करने की बात कही है।
सरकार आपकी है, आपको ही अधिकारियों के चौखट पे बार बार आना जाना पड़ रहा है, क्या मान के चला जाए इसको?
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल सरकार हमारी, तभी तो न्याय मिलने जा रहा है बच्चों को। मैं अभी एस डी एम साहब से मिली, उन्होंने कहा जांच कमेटी बिठा दी गई है, जांच हो रही है, इसका सही जो भी होगा उसके आ, अगर गलत प्रबंधक पाया जाएगा उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। हमारे स्टूडेंट नहीं इससे संतुष्ट हुए। मैं अभी एडिशनल साहब से मिल के आ रही हूँ, क्योंकि वो प्रबंधक के बच्चों के गार्जियंस को धमकी दे रहे हैं, तो धमकी देना और गलत तरीके से बच्चों को परेशान करना, स्टूडेंट को परेशान करना, एडिशनल साहब से बात हुई है, अगर उन्होंने धमकी दिया है, अगर गलत तरीके से इनको सबको परेशान किया है, इसकी जांच होगी, जांच में दोषी पाएंगे तो निश्चित उन्हें उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। ये एडिशनल साहब ने आश्वासन दिया है, एस डी एम साहब ने आश्वासन दिया है कि जाँच हो रही है, जो सही होगा वो कार्रवाई होगी।